Hi guys, welcome to JK Exam Cracker. Hope you all are doing good as I am your mentor for Indian history. तो जैसे कि मेरी पिछली वीडियोस में मैंने सब कवर अप किया है, एंशिएंट history, मिडीवियल history और मॉडर्न history की मेरी वीडियोस चल रही हैं। तो मेरी ये पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्दी से जल्दी आपका मॉडर्न history का पार्ट कंप्लीट करवाऊं। और मेरा ये मैसेज है to all the students, admit card का वेट मत करो, क्योंकि जब एडमिट कार्ड निकलेगा उस टाइम पे आप उस तरह से तैयारी नहीं कर पाओगे, टाइम जो है बहुत कम रह जाएगा। तो अभी से पढ़ो और अभी से अच्छे से अपनी तैयारी करो। और मेरी भी पूरी कोशिश रहेगी, हमारी टीम की पूरी कोशिश रहेगी कि हम जल्दी से जल्दी आपको जितना भी सिलेबस है JKSSB class 4 examination का वो पूरा करवाएं जल्दी से जल्दी। और जस्ट वीडियोस देखो और ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट सॉल्व करो, ठीक है। तो ये जो मेरा आज से history of J and K मैं शुरू करने जा रही हूँ, मेरी ये पूरी कोशिश रहेगी कि कम वीडियोस में मैं आपको क्वालिटी कंटेंट प्रोवाइड करूँ, उस ताकि आप सिर्फ वीडियोस देखो और उसके बाद आप जस्ट मॉक टेस्ट दो और आपकी तैयारी फुल ऑन हो, ठीक है। कि जो भी आपका जेके क्लास 4 एग्जामिनेशन में, चाहे वो इंडियन history है, ठीक है, वहाँ से जो भी क्वेश्चंस आएंगे, चाहे history of Jammu कश्मीर में आएंगे, ठीक है, वो मैं सारे एक बिल्कुल शॉर्ट वे में और क्वालिटी मटेरियल आपको इन वीडियोज़ में प्रोवाइड करूँगी। उसके बाद आप जस्ट मॉक टेस्ट दो, that is sufficient for your preparation. उसके बाद history of Jammu कश्मीर में मैं आज शुरू करने जा रही हूँ। तो पहले जो हमारा बात होती है कि ओरिजिन कहाँ से ये शुरू हुआ था, शुरू कैसे हुआ था जम्मू एंड कश्मीर, ठीक है, जम्मू का ओरिजिन कैसे हुआ, कश्मीर का कैसे हुआ, अब ये सब शुरू करने से चीज़ें पहले मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताना चाहती हूँ जो अभी करंट हैं, ठीक है। करंट में चलिए, जिस पे क्वेश्चन आना बहुत ज़्यादा बनता है वो है कि अभी अगस्त 5 2019 में हमारा जो होम मिनिस्टर हैं, ठीक है, उन्होंने एब्रोगेट करने के लिए 370 और 35 जो हमारा आर्टिकल है इसको काटने के लिए जो है प्रपोज किया था ऑर्डर, ठीक है। कब किया था? अगस्त 5 2019, कहाँ पे? राज्यसभा में। और लोकसभा में कब पास हुआ ये? अगस्त 6 2019 में। और जो प्रेसिडेंट का जो इसको असेंट मिला, ठीक है, प्रेसिडेंट का असेंट मिला इसको 9 अगस्त 2019 में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है करंट के उसमें, ठीक है, ये आपको क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद ये जब एब्रोगेट हो गया उस टाइम पे हमारे गवर्नर कौन थे? सत्यपाल मलिक। उसके बाद आए हमारे गिरीश चंद्र मुर्मू और इस टाइम पे प्रेजेंट गवर्नर है हमारे मनोज सिन्हा। उसके बाद यहाँ पे पहले हमारी होती थी 22 डिस्ट्रिक्ट्स, ठीक है, बाइफर्केट किया स्टेट को दो यूनियन टेरिटरीज में, ठीक है, एक जे एंड के और एक लद्दाख। लद्दाख जो है वो सेंट्रली कंट्रोल रहेगी और हमारा जो जे एंड के है इसका अपना लेजिस्लेटिव असेंबली है, विधानसभा है।
तो ये जो है इसमें क्या है, दो हमारी यूनियन टेरिटरीज बन गई। अब लद्दाख जो है वो बिल्कुल सेपरेट हो गया। तो पहले 22 डिस्ट्रिक्ट्स बनती थी हमारी, ठीक है, जो दो हमारी आती थी वो लद्दाख से आती थी, लेह एंड कारगिल। तो अब वो दो डिस्ट्रिक्ट्स कट के 20 डिस्ट्रिक्ट्स हो गए। उसके बाद ये तो आपको सारे ये जो मैंने पांच पॉइंट्स हैं और मेरी आज प्रेजेंटेशन भी ऐसी है कि इसमें भी आपके बहुत सारे एमसीक्यूज सॉल्व होंगे और इन पे क्वेश्चन आना तो बहुत ही चांसेस हैं कि आपको ये सब क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, कि उस टाइम पे कौन था, सत्यपाल मलिक सर थे, फिर कौन आया, गिरीश चंद्र मुर्मू आए, और अब कौन है, अब हमारे मनोज सिन्हा हैं। उसके बाद यहाँ से हम ओरिजिन की बात करते हैं। फोर्टीन सेंचुरी बीसी में अब कठुआ रीजन से ये सब शुरू हुआ था, ठीक है। कठुआ रीजन में जो एम्परर आए थे उनके दो बेटे थे, जम्बूलोचन एंड बाहुलोचन। तो कठुआ से रीजन से चलते चलते जब जम्बूलोचन हमारे यहाँ पे एरिया में आए थे तो रिवर तवी के पास उन्होंने क्या देखा कि एक बकरी और शेर इकट्ठे पानी पी रहे थे और वो इतने फैसिनेट हुए, उनको इतना अच्छा लगा देखकर कि वो कहते कि मैं इस जगह की स्थापना करूँगा, मैं इस जगह को बनाऊँगा। तो ये दो ब्रदर्स थे, जम्मूलोचन और बाहुलोचन। आप देखना रिवर तवी बीच में है, ठीक है, हमारे इस साइड आता है बाहू फोर्ट, इस साइड आता है जम्मू। तो ये दो भाई थे, एक जम्मूलोचन एक बाहुलोचन। तो जम्मू जो थे, जम्मूलोचन जो थे उनके नाम से ही ये जम्मू हमारा बना था। और बाहुलोचन ने बाहू फोर्ट, ये जो बाहू फोर्ट वाला एरिया है इनके ब्रदर का था, ठीक है। तो जम्मू लोचन, पहले जो ओल्ड नेम था वो क्या था, जम्बू, ठीक है, ओल्ड नेम था इसका जम्बू, ठीक है। उसके बाद हमारा जो जम्बू लोचन थे इनके नाम से ही हमारा जम्मू पूरा भी कहते हैं। अब जैसे आप देखना ये रणबीर सिंह पुरा है, ठीक है, आर एस पुरा हो गया। तो आर एस पुरा किस लिए फेमस है, अपने बासमती राइस के लिए फेमस है, ठीक है। वहाँ पे इरिगेशन बहुत अच्छे लेवल से होती है, बहुत उपजाऊ भूमि है वहाँ की। और ये जो आर एस पुरा है, रणबीर सिंह पुरा है, ये राइस के लिए फेमस है। तो ये भी आपको एमसीक्यू आ सकता है कि रणबीर सिंह पुरा पहले पहले राजाओं के नाम पे एक एरिया, किले का नाम हो जाता था, ठीक है। पूरा लगाते हैं जितना भी होता है ना, पी यू आर ए पूरा। तो जम्बू पूरा भी कहते हैं, जम्बू से नाम पड़ा जम्मू, जो आपका प्रेजेंट नेम है वो है जम्मू। अब मैं पहले चाहती हूँ कि ये जो मैंने प्रेजेंटेशन आपका बोर्ड पे लाया है, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लो, देन मैं फर्दर कंटिन्यू करती हूँ। ओके, होप गाइस कि आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो अब मैं बात करती हूँ कश्मीर की। अब कश्मीर जो है, कश्मीर में क्या है, ये दो वर्ड से डिराइव है, का एंड शमीरा, ठीक है। का मीन्स वाटर, ठीक है, and Shamira means dry up. अब जो का वाटर, वाटर मीन्स यहाँ पे कश्मीर में पहले पानी ही पानी था। जिस तरह से हिस्टोरियन कल्हाना ने अपनी राज तरंगनी बुक में डिस्क्राइब किया है कश्मीर को, तो वो कहते हैं कि यहाँ पे पानी ही पानी था, यानी कि एक लेक थी। उस लेक का क्या नाम था, उस लेक का नाम था सीतासार। तो कौन सी लेक थी, ये भी एक एमसीक्यू आपका बनता है कि कौन सी लेक थी, वो थी सीतासार।
ठीक है, सीतासार लेक थी। यहाँ पे का का मतलब है water and Shamira means dry up, यानी कि एक पूरा रीजन में पानी ही पानी था और फिर वो ड्राई अप हुआ। जब वो ड्राई अप हुआ वहाँ पे लैंड बना और उस लैंड पे फिर लोगों का वास हुआ। तो यहाँ पे सीतासार लेक थी वो जो हिस्टोरियन कल्हाना ने अपनी राजतरंगिणी बुक में डिस्क्राइब किया है। अब ये यही तीन एमसीक्यू बन जाते हैं। कल्हाना हमारे हिस्टोरियन थे, कल्हाना की बुक कौन सी थी, राजतरंगिणी थी, second MCQ. And third MCQ is कौन सी लेक थी, वो थी सीतासार लेक। तीन एमसीक्यूज यहाँ से ही हो गए आपके। Then Rajatarangini ऐसा ही डिस्क्राइब्ड अर्लियर कि कल्हाना ट्वेल्थ सेंचुरी में उन्होंने लिखी थी। कल्हाना हमारे हिस्टोरियन थे, इतिहासकारक थे, जिन्होंने राजतरंगिणी बुक को लिखा था और उसमें उन्होंने पूरा कश्मीर वैली जो हमारा है उसके बारे में डिस्क्राइब किया हुआ है। उसके बाद यहाँ पे इन्होंने हिंदू माइथोलॉजी, जो हमारे हिंदूज हैं वो कहते हैं कि ऋषि कश्यप जो थे, ठीक है, अब महाभारत के टाइम से ही ये कश्मीर का जो है चल रहा था। अब महाभारत जब युद्ध हुआ था उससे पहले जो रूलर थे वो थे हमारे गोनंडा, और उसके बाद जब महाभारत वॉर जब शुरू हो गई थी ना तो उनके ही आगे बेटे सक्सेसर कह लो गोनंडा टू, जो मैंने आपको यहाँ पे भी डिस्क्राइब किया हुआ है, ठीक है। तो जब महाभारत वॉर शुरू हुई थी उस टाइम पे गोनंडा टू थे और गोनंडा वन यानी कि जो पहले थे वो हमारे वो थे रूलर थे कश्मीर के, ठीक है। उसके बाद कहा जाता है कि हिंदू माइथोलॉजी में ऋषि कश्यप, ऋषि कश्यप ने युद्ध किया था किसके साथ, किस राक्षस के साथ उन्होंने युद्ध किया था, वो थे हमारे जालोड बोवा, ठीक है। वो कौन थे, जालोड बोवा, ठीक है। जालोड बोवा के साथ उन्होंने युद्ध किया था और जो लेक थी फिर उन्होंने क्या किया ऋषि कश्यप ने, और ऋषि कश्यप जो है ये हमारे ऋग्वैदिक एरा में, ठीक है, ऋग्वैदिक एरा में जो मैंने आपको एंशिएंट पढ़ाई है उस टाइम पे जो ऋषिज होते थे ना उन्हीं के ये आगे सक्सेसर थे। तो इन्होंने बहुत सारी हाइम्स भी लिखी हैं, जो हमारे जो ग्रंथ हैं उनमें भी इनका कंट्रीब्यूशन रहा है। इन्होंने उसके साथ फाइट करके उसको जीता और वो जो लेक थी ना उसको ड्रेन करने के लिए इन्होंने क्या किया, जो बारामूला एरिया था ना, बारामूला जो हम अब कहते हैं बारामूला, ठीक है, वो तब उस टाइम पे था वारामूला, ठीक है। अब जैसे ये एरिया है, यहाँ पे लेक ही लेक है, तो इन्होंने क्या किया कि बीच बीच में से, ठीक है, एरियाज निकाले और इसको लेक को ड्रेन करने की कोशिश किया कि ये लेक कहाँ, मतलब रास्तों से बह जाए और वहाँ पे एक एरिया बन जाए कि एक ही जगह पे कलेक्टिव लेक है। तो इन्होंने बीच में से रास्ते निकाले ऋषि कश्यप ने, तो लेक को ड्रेन किया, सुखाया उसको, ठीक है, ड्राई किया और ड्राई करने के बाद वहाँ पे मतलब ज़मीन आ गई। फिर उसके बाद ऋषि कश्यप ने ब्राह्मण को कहा कि आप वहाँ पे अपना एस्टेब्लिशमेंट करो, अपना वहाँ पे रहो आप।
उसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कि कौन से चाइनीज़ पिलग्रिम थे, वो थे ह्यून सैंग, ठीक है। वो कब आए थे? 631 एडी में, ठीक है। ये कब आए थे? काराकोटा डायनेस्टी में आए थे। जो एमसीक्यू आता है ना वो आता है कि काराकोटा डायनेस्टी में वो आए थे, बट उससे पहले भी वो रेगुलर विजिट्स पे रहते थे, ठीक है। वो उससे पहले भी रेगुलर विजिट्स पे रहते थे। वो कब रहते थे? जब वो कुषाण किंग था ना उस टाइम पे वो पहले भी आते थे, बट मेनली मतलब कुषाण एम्पायर जब एंड में था, कुषाण एम्पायर का एंड था ना, उस टाइम पे ये यहाँ पे आए थे। उसके बाद अब जो आपकी history है, होप कि आपको ये सब चीज़ें समझ आ गई होंगी। अब यहाँ पे मैं history के बारे में आपको बताती हूँ कि किस तरह से इसका डिवीजन है। यहाँ पे आ जाता है अर्ली या पहला जो हमारा हिंदू पीरियड था, फिर आता है हमारा मिडीवियल, फिर आता है Mughal, then Sikh and Dogra period. अब जो अर्ली या हिंदू पीरियड है इसमें भी आता है हमारा मौर्यन एम्पायर, कुषाण एम्पायर, ठीक है। जो मिडीवियल है इसमें आता है आपका उत्पला, लोहारा एंड देवा डायनेस्टी। अब मैं इन सभी को एक्सप्लेन करूँगी स्टेप बाय स्टेप। यहाँ पे आ गया आपका अर्ली और हिंदू पीरियड। अब मैंने आपको जैसे कि पहले भी बताया कि ये महाभारत वॉर जो हुई थी, ठीक है, जो युद्ध हुआ था, और जो गोनंडा थे, ठीक है, गोनंडा, ये महाभारत के जो पांडवास थे उन्हीं के आगे बेटे थे। तो गोनंडा जो थे वो पहले रूलर थे कश्मीर के। उसके बाद जब महाभारत वॉर शुरू हो गई थी, कमेंस हो गई थी, तो उस टाइम पे गोनंडा टू यानी कि सन ऑफ गोनंडा वन वो रूल कर रहे थे, उस टाइम पे वो रूलिंग थे। अब आपको जैसे एमसीक्यू आ जाए, अगर तो आपको डायरेक्ट एमसीक्यू आता है कि कौन थे किंग कश्मीर के, तो वो थे गोनंडा वन, ठीक है। तो उसके बाद अगर आपको एमसीक्यू आ जाता है कि at the time of Mahabharat war, तो जब शुरू हुई थी कमेंसमेंट, ठीक है, जब शुरू हुई थी कमेंसमेंट ऑफ महाभारत वॉर, तो रूल कौन कर रहे थे कश्मीर को उस टाइम? गोनंडा टू कर रहे थे। इस एमसीक्यू में कंफ्यूज नहीं होना है। फर्स्ट किंग हमारे गोनंडा थे और जब महाभारत वॉर हो रही थी उस टाइम पे उनके बेटे गोनंडा टू थे। उसके बाद आता है हमारा मौर्यन एम्पायर। मौर्यन एम्पायर तो आपको पता ही है, चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। मैंने आप अपनी पिछली वीडियो में जब मैंने आपको मिडीवल पढ़ाया था, मैंने आपको वहाँ पे मैप के थ्रू पूरा समझाया था कि मैंने आपको इस तरह से बताया था कि जो मिडीवियल में खिलजी डायनेस्टी थी, ठीक है, तो वो किस तरह से रूल किया था, वो पूरा यहाँ से, ठीक है, जम्मू कश्मीर का रीजन छोड़ के उन्होंने पूरे इंडिया पे राज किया था। मिडीवियल में मैंने आपको समझाया था वो मैप के थ्रू, ठीक है, उस वीडियो को आप देख सकते हो, उसमें मैंने पूरा बताया था कि किन किन एरियाज़ में रूल किया था। तो जम्मू कश्मीर का छोड़ के खिलजी ने पूरे एरिया में रूल किया था।
अब जो मौर्यन एम्पायर है, अशोका, चंद्रगुप्त मौर्य जो टाइम था, उस टाइम पे इन्होंने जम्मू कश्मीर में भी अपना रूल किया है। जो अशोका थे उन्होंने फाउंड किया था जो हमारी ओल्ड सिटी थी श्रीनगर की। अब श्रीनगर को हम ओल्ड सिटी भी कहते हैं एंड कैपिटल ऑफ कश्मीर भी कहते हैं। बट जो पुराना टाइम था ना, अभी तो हम जो कश्मीर कश्मीर की कैपिटल हम कहते हैं श्रीनगर है, बट अशोका के टाइम पे जो श्रीनगर था, जो अब का श्रीनगर है, अशोका के टाइम पे उसको क्या बोलते थे? पेंड्रीथन। तो पेंड्रीथन जो है वो ओल्ड सिटी जो श्रीनगर की, अभी की जो हमारा, अभी जिसको हम श्रीनगर कहते हैं, ठीक है, अभी जिसको जो हमारा कैपिटल माना जाता है वो अशोका के टाइम पे पेंड्रेथन उसको बोलते थे। और ये बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है आपका कि who founded the old city of Srinagar या बाय which name, तो पेंड्रेथन। अशोका की डेथ के बाद उनके सन जालूका ने राज किया और जालूका के बाद उनके सन दामोदर ने किया। अब ये जो मौर्यन एम्पायर है ये यहीं ख़त्म होता है और फिर कुषाण एम्पायर की स्टार्टिंग होती है। कुषाण एम्पायर जो है ये कितने साल रहा? ये 200 साल तक रहा, इंडो ग्रीक्स का राज रहा यहाँ पे, और तुरुष्का जो थे इन्होंने राज किया था। अब जो कुषाण किंग्स थे ना, इन्होंने बुद्धिज़्म का बहुत प्रचार किया, टेम्पल्स बनाए। आप देख सकते हो अभी भी कितने टेम्पल्स हैं, ठीक है, सिटी ऑफ टेम्पल भी कहा जाता है जम्मू को, श्रीनगर को। श्रीनगर में भी बहुत सारे एंशंट टेम्पल्स हैं, बहुत सारे बुद्धिज़्म की मोनेस्ट्रीज हैं, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हैं, क्योंकि हमारा ये एरिया आता ही ऐसे है। यहाँ पे हमारा लद्दाख रीजन है, ठीक है, जम्मू कश्मीर, तो यहाँ पे हमारा इस साइड से जो हम बोलते हैं कि अब हमारा जो पीओके है, POK is with Jammu Kashmir, और लद्दाख के साथ कौन से रीजन आते हैं? वो दो रीजन आते हैं, गिलगिट बल्तिस्तान, ठीक है। लद्दाख के साथ कौन से दो रीजन आते हैं? गिलगिट बल्तिस्तान, और जम्मू कश्मीर के साथ आता है पीओके, जो पुंछ राजौरी का एरिया जहाँ पे पड़ता है, ठीक है। ये भी आपका एमसीक्यू बन सकता है कि गिलगिट बल्तिस्तान किसके साथ है? लद्दाख के साथ, और पीओके जे एंड के के साथ, जो पुंछ राजौरी का एरिया है। अब coming back to the point, जो ये थे इन्होंने बहुत ज़्यादा किया था, और आपको पता भी है कि लद्दाख रीजन यहाँ पे तिब्बत लद्दाख के साथ पड़ता है, तो तिब्बत में तो बुद्धिज़्म का बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है, तो वहाँ से ही हमारा तिब्बत से भी बुद्धिज़्म का है, लद्दाख में आया, लद्दाख से ऑब्वियसली श्रीनगर में भी बुद्धिज़्म का रहा होगा, एंशिएंट हिस्ट्री में भी आप पढ़ते हो ये सब चीज़ें। तो कुषाण किंग जो थे इन्होंने बहुत सारे टेम्पल्स बनाए, मोनेस्ट्रीज बनाई, बुद्धिज़्म का प्रचार किया, ठीक है। और इन्हीं के टाइम पे जो चाइनीज़ वो थे, पिलग्रिम थे, जो ह्यून सैंग थे, वो आए थे 631 एडी में। कुषाण एम्पायर उस टाइम का रूल हो रहा था, कुषाण किंग था। उन्होंने जब ह्यून सैंग को बुलाया तो वो दो साल के लिए यहाँ पे रहे थे, उनकी बहुत खातिरदारी की गई थी, ठीक है, बुद्धिज़्म का बहुत प्रचार हुआ था और ये हिंदुइज़्म को बहुत ज़्यादा प्रोपोगेट करते थे, ये सब चीज़ें हुई थी और उनका बहुत ज़्यादा मतलब सत्कार, आदर सत्कार किया गया था जो चाइनीज़ पिलग्रिम आए थे। तो यहाँ पे आपका ये जो रीजन है ना, जब ये कुषाण एम्पायर हमारा ख़त्म हो रहा था तो ये आ रहा था कराकोटा डायनेस्टी।
ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है कराकोटा डायनेस्टी, और यहीं पे हमारे ह्यूंग सैंग आए थे, ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनता है। उसके बाद यहाँ पे मिडीवियल पीरियड के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि मिडीवियल पीरियड में तीन में डिवाइडेड है, उत्पला, लोहारा एंड देवा। उत्पला डायनेस्टी में क्या हुआ, स्टार्ट कैसे हुआ, कराकोटा डायनेस्टी थी जो उसका एंड हुआ, ठीक है। उसके एंड होने के बाद यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट रूलर जो थे वो थे हमारे महाराजा अवंती वर्मन, ठीक है। महाराजा अवंती वर्मन जो थे ये हमारे इम्पोर्टेंट रूलर थे उत्पला डायनेस्टी के। अब इनको, इन्होंने क्या किया था, इनकी जो फाउंडेशन थी, ठीक है, जो फाउंडेशन होता है बेस, जैसे हम घर उठाते हैं तो बेस जो है हमेशा कहते हैं कि स्ट्रांग होनी चाहिए, और अगर जैसे फाउंडेशन कोर्स होता है, कोई चीज़ पढ़ते हैं हम, तो वो कहते हैं कि फाउंडेशन आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए। कोई घर बना रहे हो फाउंडेशन स्ट्रांग होनी चाहिए, यानी कि बेस, चाहे वो नॉलेज है, चाहे वो घर है, चाहे वो कोई भी चीज़ है, आपका फाउंडेशन स्ट्रांग होना चाहिए। उसके बाद इंपॉर्टेंट फाउंडेशन इनकी क्या थी, इन्होंने कैपिटल सिटी अवंतीपुर बनाई थी, जो अवंतीपुरा हम कहते हैं कश्मीर में, ठीक है, जो एरिया है वहाँ पे बहुत सारे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस भी मिले होंगे, ऑफ कोर्स मिले होंगे, क्योंकि कुछ ना कुछ हर सिविलाइजेशन बहुत सारी चीज़ें छोड़ के जाती है, जो नेक्स्ट आने वाली सिविलाइजेशन उसको देखती है, फिर उसके बारे में स्टडी करती है। अब जैसे when I was to that Jallianwala Bagh, तो वहाँ पे जो भी इंसिडेंट हुआ था, ठीक है, वहाँ पे एक वेल है जहाँ पे लोग कूद के मर गए थे, तो वहाँ पे क्या करते हैं, कॉइन्स फेंकते हैं लोग, ठीक है, कॉइन्स ड्रॉप करते हैं। अब वहाँ से भी हम सोच सकते हैं कि जैसे हम कॉइन्स ड्रॉप करते हैं वो इतना ज़्यादा पाइल अप हो गए हैं कॉइन्स उस कुएँ में, तो वहाँ पे अब जैसे हमारी सिविलाइजेशन में ये सब हो रहा है, अब जब हमारी सिविलाइजेशन ख़त्म हो जाएगी, अगर कोई और सिविलाइजेशन आएगी, ठीक है, वो डिग करेगी, ये सब चीज़ें तो ख़त्म हो जाएंगी with time, with the passage of time, it will take very long time, but कभी ना कभी तो ख़त्म होगी ना। तो जब ख़त्म हो जाएगी तो वहाँ पे वो जब डिग करेंगे उनको कॉइन्स मिलेंगे जो हम अभी ड्रॉप करते हैं। यही आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस होते हैं और यही चीज़ें होती हैं जो आने वाली सभ्यता को हेल्प करती हैं जानने के बारे में कि उनकी पुरानी सिविलाइजेशन कैसे रहती थी, ठीक है। जैसे हम हैं, हम जो टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं या फिर जो भी चीज़ें कर रहे हैं, फिर आने वाली सिविलाइजेशन देखेगी अच्छा ये ऐसे कॉइन्स यूज़ करते थे, अब हमने तो पर ईयर के हिसाब से किया है यूज़, ठीक है, कॉइन्स को। जैसे आप एक चीज़ मैं आपको थोड़ा जनरल नॉलेज के लिए भी बताती हूँ कि हम पहले जो पाँच रुपये का सिक्का बनाती थी गवर्नमेंट, अब जो गवर्नमेंट है और जो आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है, गवर्नमेंट जो है वो कॉइन्स बनाती है सिर्फ, ठीक है, और एक रुपये का जो नोट होता है ना वो गवर्नमेंट बनाती है, और जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है वो सारे के सारे बाकी जितने भी हमारे नोट छपते हैं ना वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया छापती है, और उनके जो ठप्पे लगते हैं वो भी उन्हीं के लगते हैं। अब जो गवर्नमेंट है वो कॉइन्स तो बना रही है, प्लस वो वन रुपी नोट बनाती है और उस पर फाइनेंस सेक्रेटरी साइन करता है। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है और कई बार ये जनरल नॉलेज में भी क्वेश्चंस आ जाते हैं और आपको इतना अवेयर तो होना चाहिए, करेंसी तो सभी यूज़ करते हैं।
तो वहाँ पे फाइनेंस सेक्रेटरी साइन करता है, ठीक है, वन रुपी नोट पे। और कॉइन्स जितने भी ठिप्पे बनते हैं वो सारा गवर्नमेंट करती है। अभी आपने देखा होगा गवर्नमेंट ने न्यू कॉइन्स लॉन्च किए थे, ठीक है, थोड़ा डिज़ाइनिंग चेंज की थी, कॉइन्स थोड़ा अच्छे, उन इनके म्यूजियम्स भी बनते हैं कॉइन्स के कि इतने से इतने साल में, जैसे हमारा पहले एक रुपये का सिक्का था, दो रुपये का था, तो वो अलग टाइप के थे विथ पैसेज ऑफ टाइम, ठीक है, जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है तो सिक्के थोड़े डिफरेंट आने शुरू हो जाते हैं। अब एक चीज़ बहुत वो हुई थी कि पाँच रुपये का जो सिक्का होता था वो पहले मोटा होता था, ठीक है, उसमें सिल्वर ज़्यादा यूज़ होता था। तो बांग्लादेश में क्या हुआ था कि यहाँ से ब्लैक कर रहे थे सिक्कों को, और जो पाँच रुपये का सिक्का आता था ना हमारा, वो मोटा था, यानी उसकी फेस वैल्यू, उसका जो कीमत था मार्केट में वो ज़्यादा था, उसकी फेस वैल्यू ज़्यादा थी। तो इन पाँच रुपये के वो क्या करते थे, पाँच ब्लेड्स बनाते थे, ठीक है, पांच इसके ब्लेड्स बनाते थे और एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, फाइव ब्लेड्स, इस पाँच रुपये को मेल्ट करके, इसको पिघला के पांच इन्होंने ब्लेड्स बनाए और हर एक ब्लेड को टू रुपीज़ में इन्होंने सेल किया। तो अगर हम इसको लार्ज स्केल पे देखें कि फाइव रुपीज़ के कॉइन्स बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट में जा रहे हैं और उनके इस तरह से बन रहे हैं, तो प्रॉफिट कितना होता है, डबल। तो फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या किया, जो पाँच रुपये का सिक्का था इसकी फेस वैल्यू घटा के इसमें जो सिल्वर यूज़ होता था उसको कम कर दिया कि इसका मिसयूज़ ना हो सके। तो ऐसी चीज़ें गवर्नमेंट करती रहती है, ठीक है। तो इसका आप देखना पाँच रुपये का सिक्का पतला आता है। तो इन चीज़ों के बारे में भी एज अ सिटीज़न आपको अवेयर होना चाहिए क्या चल रहा है और क्या हो रहा है, ठीक है। ये तो रही बाकी चीज़ें। अब मैं आती हूँ अपने पॉइंट पे कि इन्होंने अवंतीपुरा में कैपिटल अपना जो बनाया, जो अवंतीपुरा अभी भी है, इसीलिए तो हमें पता चला इतना हिस्ट्री। अगर इनके अवशेष नहीं होते तो हम कैसे स्टडी करते हिस्ट्री को, हमें कैसे पता चलता किस तरह से कॉइन्स यूज़ होते थे, कौन सा रिलीजन वो फॉलो करते थे, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है हिस्ट्री के लिए आर्कियोलॉजिकल और लिटरेरी सोर्सेज, जैसे कि मैंने अपनी फर्स्ट वीडियो में भी आपको बताया है। उसके बाद आ गया खेम गुप्ता, ठीक है। जो खेम गुप्ता रूलर आए ना, उन्होंने क्या किया, थ्रोन ऑफ कश्मीर को ले लिया किससे, महाराजा अवंती वर्मन से। जब अवंती वर्मन से खेम गुप्ता ने ले लिया तो यहाँ पे खेम गुप्ता जो थे उन्होंने क्वीन थी डिडा, ठीक है, जो लोहारा जगह पुंछ को पहले लोहारा कहा जाता था, वहाँ की क्वीन थी डिडा, उससे मैरिज की। मैरिज के बाद जो खेम गुप्ता थे, ठीक है, उनकी डेथ हो गई थी। फिर डिड्डा जो थी वो पहली रूलर बनी थी जे एंड के की। बट कश्मीर में इससे पहले कौन कौन दो ऐसी थी, सुनंदा, ठीक है, एंड यशोवती। तो ये दो ऐसी लेडीज़ थी जिन्होंने पहले रूल किया था डिड्डा से। अब डिड्डा जो है ये पहली थी जे एंड के की, फर्स्ट, ठीक है। डिड्डा पहली लेडी थी और ये बहुत ही डोमिनेटिंग लेडी थी, बहुत ही रूल करने वाइज बहुत स्ट्रॉन्ग लेडी थी ये। और ये कहाँ की थी? पुंछ। पुंछ को पहले कहा जाता था लोहारा। तो उत्पला डायनेस्टी यहीं ख़त्म हुई और उसके बाद मोहम्मद ऑफ गजनी जब आए तो फिर जो क्वीन डिड्डा थी उनका भी मतलब डिक्लाइन होने शुरू हो गया। तो ये सब हम पढ़ेंगे किस किस तरह से हुआ, ये सारा हमारा आएगा लोहारा डायनेस्टी में। उसके बाद आती है आपकी देवा डायनेस्टी, ठीक है। उसके बाद मैं आपको पढ़ाऊँगी मुग़ल पीरियड, मुग़ल पीरियड कैसे आया। फिर उसके बाद वहाँ पे अफ़गान रूल हो गए, लोधीज़ हो गए, लोधीज़ में एंड हो गया था मुग़ल पीरियड का, डिक्लाइन आ गया था। फिर वहाँ पे पांच ऐसे, ठीक है, फाइव ऐसे मैं मुस्लिम रूलर्स के बारे में बताऊंगी जिन्होंने रंजीत सिंह को कहा कि आप कश्मीर पे आके अपना राज करिए। फिर रंजीत सिंह जो थे राजा, उन्होंने क्या किया था, उन्होंने ये किया था कि उन्होंने मैट्रिमोनियल अलायंस को अपनाया था, यानी ज़्यादा शादियां करके अपने एम्पायर को स्ट्रॉन्ग करते थे, ज़्यादा से ज़्यादा शादी करते थे कि अगर वॉर का कुछ हो तो वो लोग आके भी उनकी मदद करें। तो रंजीत सिंह ने बहुत ज़्यादा मैरिजेस की थी, बहुत सारे उनके बच्चे थे आगे। तो इनका रूल जो था ना, ये 27 टू 28 इयर्स तक रहा था। 27 से 28 साल एक शॉर्ट पीरियड के लिए इन्होंने रूल किया था। उसके बाद जो इनके गवर्नर्स होते थे वो अलग होते थे, तो बहुत सारे कन्फ्लिक्ट्स हुए थे। और उसके बाद डोगरा पीरियड आया था हमारा, ठीक है। तो डोगरा पीरियड भी हम डिटेल में कवर अप करेंगे। होप कि आज मैंने आपको जितना भी पढ़ाया वो आपको समझ आ गया होगा। बिल्कुल मैंने रिसर्च और एनालाइज करके बहुत सारे सोर्सेज से आपको एक कंसाइज वे में मटेरियल और क्वालिटी मटेरियल आपको प्रोवाइड करना चाहती हूँ मैं, कि अच्छे से आपको बस ये वीडियोस वॉच करो प्लस मॉक टेस्ट दो, ठीक है। जितना मॉक दोगे उससे आपके क्वेश्चंस में क्लैरिटी आएगी कि किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं। और ये जो मैंने आपको यहाँ पे करंट करवाया है, करंट में जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट की दोबारा से वो स्टेट को यूटीज़ में उन्होंने कन्वर्ट किया, रीऑर्गेनाइज किया, ठीक है, स्थापना की। ये सारी चीज़ें, कौन कौन गवर्नर्स थे उस टाइम पे, कौन था जब हुआ, सत्यपाल मलिक थे, उसके बाद कौन आए, सेकंड कौन थे, गिरीश चंद्र मुर्मू थे, उसके बाद अब प्रेजेंट टाइम पे कौन है, मनोज सिन्हा है। तो ये एमसीक्यू वाइज बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्या पता आपको इसी में से क्वेश्चंस आ जाएं एग्जाम में, ठीक है। तो आज मेरी फर्स्ट लेक्चर में history of Jammu Kashmir में इतना मैं कवर अप करूंगी। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको आगे इसका फर्दर कंटिन्यू करवाऊंगी। So good luck guys, all the best, take care.